Hello friends, welcome to our channel. और आज हम बात करेंगे balrampurchini के बारे में। आज ही इसके रिजल्ट आए हैं और इसी के साथ उन्होंने डिविडेंड भी डिक्लेयर किया है। अगर हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो देखिए balrampurchini इसका क्लोजिंग जो है वो नाइन पॉइंट्स से नीचे हुआ है 415 पे। स्मॉल कैप कंपनी है, मार्केट कैपिटल है 8675 करोड़ का। इसका पीई रेशियो 18.08 है, सेक्टर पीई से बहुत कम है जो कि है 45.89। balrampurchini के क्वार्टरली रिजल्ट की अगर हम बात करें तो कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट हुआ है 641 मिलियन, जबकि लास्ट ईयर ये हुआ था 269 मिलियन का। लेकिन यहाँ पे एस्टिमेशन था 1.32 बिलियन का और लास्ट क्वार्टर का हमारा यहाँ पे नेट प्रॉफिट था 831 मिलियन, यानी कि लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन में इस क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो हमारे जो एस्टिमेशन था उससे कम ही आया है। 1.32 बिलियन का यहाँ पे उन्होंने टारगेट लगा के रखा था, लेकिन यहाँ पे कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट है जो आया है 641 मिलियन, यानी कि मार्केट की यहाँ पे थोड़ी बहुत निराशा हुई है, जिसकी वजह से हमें balrampurchini के stock में भी यहाँ पे गिरावट आती हुई दिखाई दी है। इसी के साथ उन्होंने यहाँ पे रेवेन्यू जो बताया है वो आया है 12.1 बिलियन का और यहाँ पे लास्ट ईयर का जो था 10.72 बिलियन, मतलब लास्ट ईयर के कंपैरिजन में यहाँ पे अच्छा ही आया है। इबिटा अगर हम यहाँ पे देखें तो 998 मिलियन यहाँ पे आया है, लास्ट ईयर में 423 मिलियन का था। लास्ट ईयर के कंपैरिजन में अगर हम देखें तो इस क्वार्टर में अच्छा यहाँ पे इबिटा है। इबिटा मार्जिन भी यहाँ पे बढ़ गई है 8.23% से, लास्ट ईयर में ये थी 3.94%। तो देखिए ये मार्केट के जो एस्टिमेशन थे कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट के वो थे 1.32 बिलियन और यहाँ पे हम निराशा हुई है मार्केट की, जिसकी वजह से यहाँ पे balrampurchini के stock में भी गिरावट दिखाई दी है। लेकिन इसके साथ उन्होंने यहाँ पे इंटरिम डिविडेंड 250% का दिया है, यानी कि 2.50 पर इक्विटी शेयर ऑफ वन ईच, मतलब यहाँ पे जिनके पास एक शेयर होगा उनको 2.50 का यहाँ पे डिविडेंड मिल जाएगा और ये डिपॉजिट हो जाएगा अकाउंट में बाय फोर्टीन ऑफ फेब 2022 से। अगर हम चार्ट की बात करें तो देखिए यहाँ पे हमारा एक सपोर्ट है जो कि सपोर्ट है 392 का, जो कि यहाँ पे पहले एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा था और इसको रेजिस्टेंस ये ब्रेक करने के बाद इसने अप ट्रेंड दिया था 450 के आसपास। अब यहाँ पे नीचे आने के बाद ये जो 395 का जो रेजिस्टेंस है अभी ये काम कर रहा है सपोर्ट का। लास्ट टाइम यहाँ पे रिसेंटली इसने अच्छा बाउंस बैक दिया है 390 के आसपास से ही, तो यहाँ पे हमारा सपोर्ट है। तो जब तक ये 390 के ऊपर यहाँ पे ट्रेड कर रहा है तब तक कोई टेंशन नहीं है, लेकिन अगर ये यहाँ से 390 ब्रेक करता है तो उसके बाद हमारा नेक्स्ट जो सपोर्ट है वो रहेगा 370 का। अगर यहाँ पे अप ट्रेंड हमें कायम देखना है तो उसके लिए इस stock को जो है वो क्रॉस करना पड़ेगा 430 का लेवल। अभी के लिए तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है, तो ध्यान दीजिए अपने लेवल का। 390 रहेगा हमारा सपोर्ट और हमारा रेजिस्टेंस रहेगा 430। जैसे ही ये 430 यहाँ से क्रॉस करेगा तो उसके बाद यहाँ से फिर से अप ट्रेंड रैली दिखाई देगी। देखिए शुगर सेक्टर में वैसे भी यहाँ पे लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो इथेनॉल के बेसिस पे अच्छी खासी लंबी रैली यहाँ पे दिखाई दे सकती है। पेट्रोल में जैसे 20% का यहाँ पे ब्लेंडिंग गवर्नमेंट ने यहाँ पे घोषणा की है कि ये बहुत जल्दी होना चाहिए। तो इसी के चलते हुए सारे जो शुगर सेक्टर है वहाँ पे अच्छी खासी रैली है। तो अगर आप balrampurchini अपने पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म के हिसाब से रखते हैं तो आपको कोई टेंशन की बात नहीं है, लेकिन जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं उन्होंने यहाँ पे सपोर्ट का ध्यान जरूर रखिएगा। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा और हमारे जो कम्युनिटी चैनल है वहाँ पे भी हम बहुत सारे अपडेट्स देते रहते हैं, तो उसको भी मत चूकिएगा। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। Thank you so much.